प्यारे बच्चों, कैसे हो सब? सब अच्छे होंगे? तो चलिए आज का हम अपना अध्याय आरंभ करते हैं। आज के हम अपने अध्याय में पढ़ते हैं वचन अमृतम। कुछ ऐसे वचन जो कि अमृत के समान होते हैं, जिनको हमें अपने जीवन में भी बनाना चाहिए। ऐसे वचनों के बारे में हम पढ़ते हैं। देखिए, न कश्चित् कस्यच मित्रम, न कश्चित् कस्यचिद् रिपुः, व्यवहारे जायन्ते मित्राणि रिपुवस्तथा। मतलब कि ना कोई किसी का मित्र होता है, कोई किसी का मित्र नहीं है, न कश्चित् कस्यचिद् रिपु, कोई किसी का शत्रु नहीं है। कि यहाँ पर इस संसार में आपका कोई भी दुश्मन नहीं है, कोई भी आपका मित्र नहीं है। व्यवहारेण मित्राणि जानते, केवल व्यवहार से ही हम जानते हैं रिपुवस्तथा, मित्र और शत्रु जाने जाते हैं। यानी कि हम व्यवहार से ही उनका पता लगाते हैं कि ये हमारा मित्र बनने के काबिल है या हमारा शत्रु बनने के काबिल है। ये किससे पता चलता है? व्यवहार से। वैसे हमारा संसार में कोई मित्र और शत्रु नहीं है, कोई किसी का मित्र और शत्रु नहीं होता है। हम सभी को किससे पता चलता है? ये उनके व्यवहार से, जो हमारे साथ वो व्यवहार करते हैं उससे। वृथा वृष्टि समुद्रेषु वृथा तृप्तस्य भोजनम वृथा दानम समृथेषु वृथा दीप दिव्यपि च। देखिए, वृथा बेकार, वृष्टि बारिश समुद्रेषु समुद्रों में, समुद्र में बारिश बेकार है। क्यों है बेकार? समुद्र तो पहले से ही भरा हुआ है, अगर उसमें और बारिश होगी तो क्या होगा? बाढ़ आएगी या कोई भी हानि होगी, इसलिए समुद्र में बारिश आना क्या है? बेकार है। वृथा तृप्तस्य भोजनम, अगर कोई तृप्तस्य मतलब कि जिसकी भूख शांत हो चुकी है, जिसको भूख नहीं है, लेकिन अगर हम उसको खाना खिलाएं तो उसके लिए भी क्या है? वो व्यर्थ है, बेकार है उसके लिए, क्योंकि उसका पेट तो पहले से ही भरा है। हम उसको और खाना खिलाएंगे तो उसका क्या लाभ होगा? कोई लाभ नहीं होगा, वो खा ही नहीं पाएगा। वृथा दानम समर्थेशु, समर्थेशु मतलब कि धनवान, जो धनवान व्यक्ति है, बहुत धनवान व्यक्ति है, और अगर हम उसको दान में कुछ दे तो वो क्या है? बेकार ही है उसके लिए। क्यों? वो तो पहले से ही धनवान है, उसको दान की कोई आवश्यकता नहीं है। तो किसी समृद्ध व्यक्ति को या धनवान व्यक्ति को दान देना क्या है? व्यर्थ है। वृथा दीप दिव्य पीछे, उसी प्रकार दिन में अगर हम दिया जलाए तो वो भी क्या है? बेकार है, क्योंकि दिन में तो सूरज की रोशनी ही इतनी होती है कि दिए की रोशनी तो के सामने कुछ नहीं दिखेगी, लेकिन अगर हम रात में दिया जलाएंगे तो उसकी रोशनी बहुत दिखेगी। लेकिन दिन में क्या है? सूर्य की रोशनी के सामने दिए की रोशनी फीकी हो जाती है बहुत, इसीलिए वो भी दिन में दिया जलाना भी क्या है? बेकार है।
आगे देखिए, अष्टादश पुराणेषु व्यासस्य वचनद्यम परोपकार है पुण्याय पापाय परपेणम। अष्टादश पुराणस्य व्यासस्य वचनदनम। अठारह पुराणों में जो हमारे अठारह पुराण हैं उनमें व्यास के दो वचन बताए गए हैं। कौन कौन से? परोपकार है पुण्य। अगर तुम परोपकार करोगे, तुम भलाई करोगे संसार में तो तुम्हें पुण्य मिलेगा, और अगर दूसरों को दुख दोगे, दूसरों को पीड़ा दोगे तो तुम्हें क्या मिलेगा? पाप मिलेगा। ठीक है, ये व्यास के दो वचन बताए गए हैं कि परोपकार करने से पुण्य मिलेगा और पाप करने से आपको, अगर दूसरे को दुख दोगे तो उसको, उससे आपको क्या मिलेगा? पाप मिलेगा। आगे बढ़ते हैं हम। दुर्बलस्य बलम राजा अबला नाम रोदनम बलम बलम मूर्खस्य मौनतयम चौराण्याम अनृतम बलम। दुर्बलस्य बलम राजा, जो कमजोर व्यक्ति होता है उनकी ताकत होती है राजा। कि जो कमजोर व्यक्ति है वो क्या राजा को अपनी ताकत समझते हैं। अबला नाम रोदनम बलम, और जो अबला स्त्री यानी कि जो स्त्रियां होती हैं उनकी शक्ति होती है रोना, रोकर वो अपनी बात पूरी करवा सकती हैं। बलम मूर्ख से मौनतम, और जो मूर्ख व्यक्ति, मूर्ख व्यक्ति होता है उसका बल होता है मौनतम, चुप रहना। चोरणायम अनृतम बलम, और जो चोर है उसका बल होता है झूठ बोलना। ठीक है, क्या बल बताया गया कि जो दुर्बल व्यक्ति है, जो कमजोर व्यक्ति है उसकी ताकत होती है राजा, स्त्रियों की के बल की ताकत होती है रोना, और मूर्ख व्यक्ति की ताकत होती है चुप रहना, और जो चोर है उसकी ताकत, उसकी शक्ति होती है झूठ बोलना। उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि न मनोरथे, न ही सुप्तस्य सिंहस्य प्रविशन्ति मुखे मृगा। परिश्रम से ही कार्य सिद्ध होते हैं, इच्छाओं से नहीं। न ही सुप्तस्य सिंहस्य, उसी प्रकार सोए हुए हिरण के मुंह में भी हिरण अपने आप प्रवेश नहीं करते। अर्थात अगर हम परिश्रम करेंगे तो ही हमारे कार्य सिद्ध होंगे, अगर हम इच्छाओं पर निर्भर रहेंगे तो हमारे कार्य सिद्ध नहीं होंगे। जैसे शेर एक जंगल का राजा है, लेकिन उसको भी अपना शिकार करने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी, वन में घूम के उसको भी हिरन को पकड़ना पड़ेगा, हिरन अपने आप से उसके मुंह में नहीं आएगा। अयम निज परोवेति गन्ना लघु चेतसाम उदाचरिता नाम तो वसुदेव कुटुंबकम। अयम निज परोवेति गन्ना, यह मेरा है या पराया है, इसकी गिनती तो छोटे हृदय वाले व्यक्ति करते हैं। उदारचरिता नाम, जो बड़े हृदय वाले व्यक्ति होते हैं वो तो पूरी पृथ्वी को ही अपना परिवार समझते हैं। भावार्थ समझते हैं हम इनका। भावार्थ देखिए, पहले का है न कोई किसी का मित्र है न कोई किसी का शत्रु, व्यवहार से ही मित्र और शत्रु पैदा होते हैं।
समुद्रों में वर्षा बेकार है, तृप्त पेट भरे लोगों के लिए भोजन देना बेकार है, धनवान को दान बेकार है और दिन में दीपक जलाना भी व्यर्थ है। अठारह पुराणों में व्यास जी के दो ही वचन है, परोपकार करना पुण्य है और दूसरों को सताना सबसे बड़ा पाप है। दुर्बल कमज़ोर की शक्ति राजा होती है, स्त्रियों की शक्ति रोना होती है, मुखों का बल मौन और चोरों का बल असत्य होता है। परिश्रम से ही कार्य सिद्ध होते हैं, मन में विचार करने से नहीं। सोते हुए शेर के मुंह में भी हिरण कभी प्रवेश नहीं करते हैं। यह अपना है, यह पराया है कि गिनती तो कम बुद्धि वाले लोग करते हैं, उदार चरित्र वाले लोगों के लिए तो संपूर्ण पृथ्वी ही उनका परिवार है। तो बेटा ये हमने कुछ बातों के बारे में पढ़ा, कुछ अच्छी बातों के बारे में जो हमें बहुत अच्छी लगी हैं, तो आपको भी ये बहुत अच्छी समझ में आई होगी। आप भी एक बार और दोबारा से इसका अभ्यास अवश्य करें।